हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग अच्छे होंगे, बेहतर होंगे और स्वस्थ होंगे। स्वागत है आपका affairs cloud learn to lead में। मैं हूं आशु और आज हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs सत्ताईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस के। तो आप यहाँ पे देख रहे हो दो बेस्ट इमेजेस आज के न्यूज की, लेकिन आज हम बहुत ही इंपॉर्टेंट current affairs को डिस्कस करने वाले हैं, तो वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक आपने देखना है। लेकिन आप हमारी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो, उसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। उसके बाद आप हमारे इस प्लेटफॉर्म पे लॉगिन कर सकते हैं अपनी ईमेल आईडी के थ्रू और क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं। इसका प्राइस ऑलरेडी बहुत कम है, लेकिन एक बार आप चेक करें, आप खुद कहेंगे कि हम बहुत ही कम प्राइस पे आपको ये करंट अफेयर प्रोवाइड कर रहे हैं। लेकिन नब्बे से पचानवे परसेंट तक वो करंट अफेयर आपको मिलेगा जो आपके एग्जाम में आपके पास होगा। और ये करंट अफेयर किस तरह से कवर होगा? daily current affairs होंगे। डेली में तीन तरह के सेक्शंस होंगे, detail current affair, question and answer format और एक होगा क्विज, जो कि आप डेली हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट कर सकते हो। वीकली current affairs होंगे। वीकली में भी आपको तीन तरह के current affairs मिलेंगे, detail, question and answer format और क्विज, जो कि हर हफ्ते आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर अटेम्प्ट करोगे। मंथली में चार तरह की पीडीएफ्स होंगी, detail P D F, question and answer format, best hundred current affair वो भी क्वेश्चन एंड आंसर फॉर्मेट, और पॉकेट पीडीएफ जिसमें दो लाइन और तीन लाइन में आपको करंट अफेयर प्रोवाइड किया जाएगा। और दोस्तों साथ ही साथ हम आपको दे रहे हैं टॉपिक वाइज करंट अफेयर। बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को हम कवर कर रहे हैं, मतलब एक टॉपिक से रिलेटेड जितनी भी न्यूज होगी वो आपको एक ही पीडीएफ के अंदर मिल जाएगी। तो इन पीडीएफ का आप टॉपिक वाइज यूज कर सकते हो। अगर आप बैंकिंग एस्पिरेंट हैं तो आपको तीन तरह की चीजें मिलेंगी, डिटेल और question and answer format only banking and economy का, एक होगा क्विज, वो भी बैंकिंग एंड इकोनॉमी का होगा, लेकिन वो आप हमारी एप्लीकेशन के ऊपर मंथली बेसिस पे अटेम्प्ट कर सकते हो। अगर आप पास्ट करंट अफेयर जितना भी दो हज़ार इक्कीस जा चुका है उसका करंट अफेयर एक ही पीडीएफ से रिवाइज करना चाहते हो तो एग्जाम पीडीएफ का यूज कर सकते हो। गाइज एक आपको प्रोवाइड करेंगे स्पेशल करंट अफेयर जिसमें बजट और इकोनॉमिक सर्वे होगा, डिटेल भी होगी और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एंड आंसर भी बताए जाएंगे जो एग्जामिनर यहां से पूछ सकता है। अगर आप अपनी स्टेट का एग्जाम देना चाहते हो तो हम आपको स्टेट current affairs भी प्रोवाइड करेंगे और खास बात है कि हम हर स्टेट और यूनियन टेरिटरी को कवर कर रहे हैं। तो गाइस ये सारी चीजें आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मिलेगी, कोई अलग अलग परचेज नहीं करना आपने, सिर्फ एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, लॉग इन करना है और उसके बाद आपने क्रैक current affairs के ऊपर क्लिक करके एक साल या फिर दो साल की सब्सक्रिप्शन को बाय कर लेना है। इसका प्राइस बहुत ही कम है और उसके ऊपर भी टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल रहा है अगर आप इस कोड का यूज करेंगे A S H one zero का। और गाइज आप हमें ईमेल कर सकते हैं इस ईमेल आईडी पे और नंबर पे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं अगर आपकी कोई भी क्वेरी है। तो स्टार्ट करते हैं सत्ताईस जुलाई दो हज़ार इक्कीस का करंट अफेयर। लेकिन उससे पहले सारे बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगा, लाइक करना है, वीडियो को शेयर करना है मैक्सिमम टू मैक्सिमम और चैनल को सब्सक्राइब करना है। इन्हीं तीन चीजों से आप हमें मोटिवेशन भी प्रोवाइड करोगे। और साथ ही साथ दोस्तों एक काम और करना है कि टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लें डिस्क्रिप्शन बॉक्स से। तो स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। Which temple became the India's thirty ninth UNESCO World Heritage Site recently? देखो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक तो ये याद रखना है नंबर थर्टी नाइन्थ जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज साइट है जो कि यूनेस्को की तरफ से डिक्लेयर की गई है। इसका मतलब ये क्लियर है कि इंडिया से कितनी साइट्स जो है वो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में थर्टी नाइन। और इस लिस्ट में जाने का मतलब है कि हमने उस साइट को बचा के रखना है, कंजर्व करना है, कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से या नेचर पॉइंट ऑफ व्यू से हमने उसको बचा के रखना है। और आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर है रुद्रेश्वरा टेम्पल। तो आंसर क्या होगा? डी होगा दोस्तों। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना आपने। देख सकते हो कुछ पिक्चर्स आप रुद्रेश्वरा टेम्पल की। इसको रमप्पा टेम्पल भी जो है वो कहा जाता है, याद रख सकते हो। रमप्पा टेम्पल कहाँ पे है? तेलंगाना में। और एक और इंपॉर्टेंट बात आपको यहाँ पे बताना चाहूंगा कि ये तेलंगाना की पहली वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, तेलंगाना स्टेट की पहली वर्ल्ड हेरिटेज साइट है, first world heritage site from Telangana. और इंडिया की ये थर्टी नाइन्थ साइट है दोस्तों। कौन से ईयर में इसको बनाया गया था? बारह सौ तेरह, मतलब आप कह सकते हो कि आज से बहुत साल पहले इसको बनाया गया था। अब दो हज़ार इक्कीस चल रहा है, हम बात कर रहे हैं बारह सौ तेरह की। किसने बनाया था? तो एक जर्नल थे जिनका नाम क्या था? रेचारला रुद्र रेड्डी, इन्होंने बनाया था। किसके टाइम पीरियड पे? गणपति देवा के टाइम पीरियड पे। मतलब ककातिया डायनेस्टी का एक राजा था गणपति देवा, उसके अंडर एक जर्नल था जिसका नाम क्या था? रेचारला रुद्र रेड्डी, उन्होंने इसको जो है वो बनाया था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है अब, क्योंकि इस टेम्पल के बारे में हमारे सामने इंफॉर्मेशन आ गई है तो हमें पता होना चाहिए एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन इस टेम्पल के बारे में, कहाँ पे है, कौन से ईयर में बनाया गया, कौन से नंबर की हेरिटेज साइट है, किसने बनाया, किस राजा के टाइम पीरियड पे इसको बनाया गया, मतलब किसने ऑर्डर पास किए होंगे कि इस टेम्पल को बनाओ, और ये किस भगवान को जो है वो समर्पित है ये टेम्पल। ये है दोस्तों लॉर्ड रामलिंगेश्वरा स्वामी टेम्पल, मतलब इस भगवान के नाम से जो है वो इसको पूजा जाता है। ये मतलब हम बात कर रहे हैं शिवजी भगवान की बात कर रहे हैं, तो याद रखना है रामलिंगेश्वरा स्वामी मतलब शिवजी भगवान की बात हो रही है। और भी बहुत से टेम्पल जो हैं वो दोस्तों इसके अंदर ऑलरेडी इंक्लूडेड हैं इंडिया से, लाइक सन टेम्पल आप देख सकते हो ऑलरेडी इंक्लूडेड है, उड़ीसा से चोला टेम्पल ऑलरेडी इंक्लूडेड है, महाबोधि टेम्पल बिहार से ऑलरेडी इंक्लूडेड है। ये ऑलरेडी इंक्लूडेड साइट्स हैं। जो रुद्रेश्वरा है इसको अभी इंक्लूड किया गया है। कौन सी डायनेस्टी के टाइम पीरियड पे बनाया गया था? ककातिया डायनेस्टी के टाइम पीरियड पे बनाया गया था। और इसको रमप्पा टेम्पल भी कहा जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हो रमप्पा टेम्पल क्यों कहा जाता है इसको, क्योंकि दोस्तों ये वो स्कल्प्टर हैं, मतलब आप कह सकते हो कि शिला लेख जिन्होंने जो है वो तैयार किए थे यहाँ पे, तो आ, मतलब इसलिए इनको रमप्पा टेम्पल के नाम से भी जाना जाता है। और यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में जो इंडिया की लेटेस्ट साइट है वो तो आपको पता लग चुकी है, लेकिन सबसे पहली साइट शायद बहुत ही कम बच्चों को पता होगी, एक नहीं थी दोस्तों, बहुत सी साइट जो है वो सबसे पहले नंबर पे इंडिया में डिक्लेयर की गई थी। अजंता केव्स डिक्लेयर किया गया था उस टाइम पीरियड पे, आगरा फोर्ट डिक्लेयर किया गया था। अजंता केव्स आपको पता है महाराष्ट्र, आगरा फोर्ट यू पी के अंदर, एलोरा केव्स अगेन महाराष्ट्र, और ताजमहल को डिक्लेयर, इन चारों को इकट्ठा डिक्लेयर किया गया था नाइनटीन एटी थ्री में। और इस अगर हम बात करें इस रुद्रेश्वरा टेम्पल से पहले एक साइट डिक्लेयर की गई थी दो हज़ार उन्नीस में, वो जयपुर सिटी को डिक्लेयर किया गया था। तो याद रखना दोस्तों उनतालीस थर्टी नाइन साइट्स हो चुकी हैं और पूरे वर्ल्ड में इसको मिला के कितनी साइट्स हो जाएंगी, one one three nine one one two nine sorry one one two nine मतलब ग्यारह सौ उनतीस साइट्स पूरे वर्ल्ड में वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो हैं वो हो चुकी हैं। और एक आपको पता होना चाहिए एक और क्वेश्चन, मार्को पोलो शायद आपने नाम सुना होगा, बहुत फेमस ट्रेवलर रहे हैं। मार्को पोलो ने आ, इस टेम्पल को कहा था brightest star in the galaxy of temples. याद रखना इस वर्ड को, ये पूछा जा सकता है आपको और बहुत अच्छा एग्जामिनर होगा तो ये क्वेश्चन डाल सकता है वो, brightest star in the galaxy of temples, मतलब टेम्पल्स जितने भी टेम्पल्स है उसमें सबसे ब्राइटेस्ट स्टार कौन सा है, रुद्रेश्वरा टेम्पल है, जो कि कहां पे स्थित है, तेलंगाना के अंदर स्थित है। और कौन कौन सी साइट ऐड की गई है आप देख सकते हो यहाँ पे, पैसियो डेल प्रेडो और एक जो है वो रेटिरो पार्क जो कि कहां पे है, मैड्रिड स्पेन के अंदर है, दोनों साइट्स, इसको भी ऐड किया गया है। और एक क्वानजो जो कि चाइना के अंदर है और एक ट्रांस ईरानियन हिमालय ईरान के अंदर है, उसको भी वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के अंदर शामिल किया गया है। तो जस्ट एक बार इनको पढ़ लें जो वर्ल्ड की साइट्स हैं कि कौन कौन सी ऐड की गई हैं, लेकिन हमारी ऐड की गई है तो वो सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो हो जाता है। तो बहुत सी चीजें मैं आपको इस क्वेश्चन के अंदर बता देता हूँ, सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें जो लिख लियो जितनी भी मैंने आपको बताई हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Which is the only Indian institution recently placed in the list of Nature Index two thousand twenty-one Material Science Table? तो एक इंडेक्स है दोस्तों जिसका नाम है Nature Index two thousand twenty-one Material Science Table। इस इंडेक्स के अंदर सिर्फ एक ही इंडिया का इंस्टीट्यूशन है दोस्तों, टॉप फिफ्टी इंस्टीट्यूशंस में से एक ही इंस्टीट्यूशन इंडिया का रखा गया है और वो इंस्टीट्यूशन का नाम क्या है, Jawaharlal Nehru Centre for Advanced Scientific Research. Advanced Scientific Research कहां पे स्थित है, बेंगलोर के अंदर स्थित है। कहां पे, कर्नाटका के अंदर। तो याद रखना है, सिंपल क्वेश्चन है, चाहे ओनली क्वेश्चन आप जितना यहाँ पे लिखा हुआ उतना ही याद कर लें। Nature Index two thousand twenty one Material Science Tables और ये Jawaharlal Nehru Centre for Advanced Scientific Research top fifty institution में, और उसका रैंक कौन सा है, ट्वेंटी थर्ड रैंक है। इसका मतलब इन्होंने बहुत से जो पेपर है वो पब्लिश किए, बहुत से पेपर्स को जो है वो आगे बढ़ाया, बहुत से आर्टिकल्स छपे इनके, जिसके कारण इनका ये रैंक जो है वो यहाँ पे आया है। और टॉप यूनिवर्सिटी कौन सी है, शंघाई जियाओ टोंग यूनिवर्सिटी, जो कि कहाँ पे स्थित है, चाइना के अंदर। तो एग्जामिनर बहुत ही कम चांस है कि आपको यहाँ पे टॉप यूनिवर्सिटी पूछे, इंडिया की यूनिवर्सिटी जो है वो यहाँ से पूछ सकता है। और अगर मैं टॉप फिफ्टी इंस्टीट्यूशंस की बात करूंगा तो सबसे ज्यादा इंस्टीट्यूशन चाइना की है दोस्तों, नाइनटीन इंस्टीट्यूशंस कहाँ की हैं, चाइना की हैं, और इसमें से बारह institution United States of America की है। एक ही है सिर्फ इंडिया की, ये याद रखना है। और इंडिया का मैं नाम बता चुका हूं कौन सी है वो, Jawaharlal Nehru Centre for Advanced Scientific Research, कहां पे स्थित है, बेंगलोर कर्नाटका के अंदर। इतनी चीजें याद रखें, अगले क्वेश्चन के ऊपर यहां से बढ़ सकते हैं।
Who became national brand ambassador for sustainable development goal Chaupal. तो देखो यहाँ पे कीवर्ड इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो चौपाल है, एस डी जी चौपाल, ये क्या है? ये दोस्तों एक ऐसा इनिशिएटिव था जो नीति आयोग की तरफ से स्टार्ट किया गया था बहुत सी ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलके। जैसे कि मैं कुछ आपको एग्जांपल दे देता हूं, जैसे मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस आप कह सकते हो, डब्ल्यू एच ओ के साथ, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के साथ, और भी बहुत सी ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलके इन्होंने स्टार्ट कर दिया। इसका मेन मकसद क्या है कि दो हज़ार तीस तक हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को क्या करना है, अचीव करना है। इसका मतलब जो एस डी जी चौपाल है उसका टाइम पीरियड भी कितने तक होगा, दो हज़ार तीस तक ही चलेगा। इसका ब्रांड एम्बेसडर जो है वो रिसेंटली बनाया गया संजय राय शेरपुरिया को। दोस्तों याद रखना है आंसर क्या होगा, संजय राय शेरपुरिया। आप यहाँ पे इनका पिक्चर देख सकते हो, संजय राय शेरपुरिया जी, जो कि खुद एक बहुत बड़े एंटरप्रेन्योर है, बहुत बड़े बिजनेसमैन है, लेकिन साथ ही साथ सोशल वर्कर है। अब इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाने का मकसद क्या था, क्योंकि इन्होंने कोविड नाइनटीन के टाइम पीरियड पे बहुत ज्यादा सपोर्ट किया था लोगों को, इन्होंने बहुत ज्यादा फैसिलिटीज प्रोवाइड की थी। लाइक आप देख सकते हो इन्होंने ऑक्सीजन कंसंट्रेटर्स, ऑक्सीजन की कमी आई थी तब इन्होंने दो सौ इंस्टीट्यूशंस को और इंडिविजुअल्स को उत्तर प्रदेश के अंदर कंसंट्रेटेड ऑक्सीजन के प्रोवाइड किए थे, जो कि एक बहुत बड़ी बात है, उनकी जान को बचाया। इन्होंने और भी कई तरह की सर्विसेज जैसे एम्बुलेंस सेवा आप कह सकते हो, telemedicine vehicles, essential medicine, doctors, workers Ghazipur के अंदर जो है वो अलग अलग जगह पे लोगों को प्रोवाइड करवाए, तो लोगों की जान बचाई, लोगों की सेवा की, इसलिए इनको ब्रांड एम्बेसडर जो है वो बनाया गया है। इवन इन्होंने मास्क और मेडिसिन को भी जो है वो क्या किया था, डिस्ट्रीब्यूट किया था, और साठ हजार जो परिवार हैं उनको लाभ मिला था इसका। तो एस डी जी चौपाल मैं पहले बता चुका हूं, यूनाइटेड नेशन के जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं जो दो हज़ार पंद्रह से लेकर दो हज़ार तीस, मतलब सोलह भी कह सकते हो, क्योंकि पंद्रह में मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स खत्म हो गए और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है वो स्टार्ट हो गए। तो दो हज़ार सोलह से लेकर तीस तक, जिसमें सत्रह गोल्स को हमने अचीव करना है और एक सौ उनसठ टारगेट्स है। अगर आप इसको खोलोगे सत्रह गोल्स को तो इतने टारगेट्स जो है वो रखे हुए हैं। तो उसको अचीव करने के लिए ये एस डी जी चौपाल का निर्माण जो है वो किया गया था। तो याद रखना है जितनी भी चीजें मैंने बताई हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर बढ़ेंगे। Which district won the Silver Skoch Award under the health category at the national level? तो नेशनल लेवल पे कौन सी डिस्ट्रिक्ट को चुना गया है सिल्वर स्कॉच अवार्ड के लिए हेल्थ कैटेगरी के अंदर, जिसमें उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से विलेज को कवर किया है और अलग अलग लेवल पे एग्रीकल्चर को प्रमोट किया है। खास करके उन्होंने प्रमोट किया है न्यूट्रिशन गार्डन्स या न्यूट्री गार्डन्स को बनाने में लोगों की हेल्प की है। तो ये दोस्तों हमारे पास है चचर डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम। याद रखना है दोस्तों, Cachar district of Assam, answer जो है बी होगा। तो उन्होंने चचर डिस्ट्रिक्ट जो असम है उन्होंने एक अभियान स्टार्ट किया था जिसका नाम था पुष्टि निर्भर।
पुष्टि निर्भर जो है वो लाइक आप कह सकते हो न्यूट्री गार्डन्स जो है वो बनाने में हेल्प करेगा। वो अलग अलग जगह पे, लाइक एक गांव है जिसका नाम है दिनाथपुर बगीचा, तो वहां पे जाके जो है वो इन्होंने अलग अलग जगह पे इसको स्टार्ट किया, पुष्टि निर्भर को, न्यूट्री गार्डन्स को एस्टेब्लिश किया, जो कि इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर पे एक गांव या एक डिस्ट्रिक्ट स्थित है जिसका नाम क्या है, चाचर। और इस पुष्टि निर्भर के अंदर बेसिकली तीस हजार जो है वो वेजिटेबल्स और फ्रूट्स और हर्बल प्लांट्स के जो पौधे हैं वो लगाए गए, जिसमें से जो आप कह सकते हो कि एक सौ चालीस बेनिफिट्स मतलब परिवारों को मिले हैं। मतलब एक सौ चालीस बेनिफिशरीज इसके हैं जिसको तीस हजार जो बीज हैं वो लाइक आप कह सकते हो कि सब्जियों के, फलों के, या फिर आप कह सकते हो पौष्टिक जो प्लांट्स हैं उनके जो है बीज दिए गए थे और उन्होंने बोए और एक सौ चालीस लोगों को इसका लाभ मिला। और हर गांव के, हर मतलब आप कह सकते हो परिवार से हर गांव में जो है वो पचहत्तर जो है वो आ, मतलब लाभ मिला उनको। मतलब अगर सिंपल लैंग्वेज में कहूंगा तो पचहत्तर डेज की सैलरी जो है वो उनको दी गई है। पचहत्तर डेज जितना उन्होंने काम किया है उसके हिसाब से हर विलेज से आ, हर घर को जो है वो लाभ जो है वो जरूर मिला इस डिस्ट्रिक्ट के। तो याद रखना है, इसलिए जो है वो इनको सम्मानित किया गया है। सिर्फ आप इतना भी याद रख सकते हैं कि चच्चर डिस्ट्रिक्ट ऑफ असम को सिल्वर स्कॉच अवार्ड जो है वो दिया गया, कौन सी कैटेगरी के अंदर, हेल्थ कैटेगरी के अंदर। और उन्होंने कौन सा अभियान स्टार्ट किया था, पुष्टि निर्भर, ताकि न्यूट्री गार्डन्स बना सके। न्यूट्री गार्डन्स के लिए तीस हजार जो है वो पौधे लगाए गए सब्जियों के, फलों के और पौष्टिक प्लांट्स के, और इसको एक सौ चालीस लोगों को जो है वो इसका बेनिफिट मिला। और गांव से हर घर में जो है जो भी लोग होंगे उनको पचहत्तर दिन का लाभ जो है वो एज ए मॉनिटरी फंड जो है वो भी दिया गया। तो सिर्फ इतना याद रखेंगे। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस खत्म कर चुके हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर आते हैं। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है। और दोस्तों साथ ही साथ आपने क्या कर लेना है, टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना है। इसमें क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। पहला है, India has finished the World Cadet Wrestling Championship two thousand twenty-one with thirteen medal। मतलब इंडिया ने तेरह मेडल जीत लिए हैं। कौन सी रेसलिंग के अंदर? World cadet wrestling championship. आपने बताना है कि ये रेसलिंग चैंपियनशिप कौन सी कंट्री में हुई थी। तो क्वेश्चन तो बहुत सिंपल है, क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। मैं आपको कैडेट रेसलिंग का मतलब भी समझा दूंगा, लेकिन सबसे पहले आपने याद रखना है कि कौन सी कंट्री ने इसको होस्ट किया था। हंगरी ने इसको होस्ट किया था। एग्जैक्ट जगह कौन सी थी? बुडापेस्ट थी दोस्तों, इसकी कैपिटल थी। तो याद रखोगे कहां पे हुई है वर्ल्ड कैडेट चैंपियनशिप जो है वो हंगरी में हुई है। उन्नीस से लेकर पच्चीस जुलाई के बीच में इंडिया ने तेरह मेडल जीते हैं, जिसमें से पांच गोल्ड है। मतलब पांच गोल्ड है तो आपने याद नहीं रखना कि किस किस ने जीता है, लेकिन फिर भी आ, मैं आपको जरूर बोलूंगा कि एक बार इनका नाम जरूर पढ़ना आपने, ताकि कई बार एग्जामिनर ये पूछ लेता है कि ये जो प्लेयर है वो कौन सी गेम से संबंध रखता है। तो पांच गोल्ड हैं, एक सिल्वर है और सात ब्रॉन्ज मेडल हैं जो इंडिया ने इसके अंदर जीते हैं। तेरह मेडल जो है वो इंडिया के अंदर जीते हैं। और दोस्तों ये कैडेट रेसलिंग होती क्या है?
कैडेट रेसलिंग जो है वो हर साल एक टूर्नामेंट होता है जिसमें सोलह साल और सत्रह साल के प्लेयर्स जो हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं, मतलब जिनकी एज सोलह से सत्रह के बीच में होती है वो इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। ये मतलब है इसका कैडेट रेसलिंग का। और इवन पूरी इंडियन मेंस टीम को भी इसके अंदर जो है वो गोल्ड मेडल दिया गया है। पूरी इंडियन मेंस टीम को फ्री स्टाइल चैंपियनशिप जो है उसके अंदर इसको जो है वो दिया गया है बहुत इंपॉर्टेंटली गोल्ड मेडल। और जो वुमेन टीम है उस पूरी वुमेन टीम को सिल्वर मेडल दिया गया है। तो याद रखना है, वुमेन रेसलिंग टीम को सिल्वर मेडल मिला है, इंडियन मेंस टीम पूरी टीम को गोल्ड मेडल मिला है फ्री स्टाइल चैंपियन के अंदर। बाकी इंडिविजुअल प्लेयर्स को तो अलग अलग मिला ही है। इंडिविजुअल प्लेयर्स में पांच गोल्ड, एक सिल्वर और सात ब्रॉन्ज हैं। आप देख सकते हो इंडिया फ्री स्टाइल टीम पूरी टीम को गोल्ड, लेकिन पांच प्लेयर्स को अलग से गोल्ड मेडल, प्रिया मलिक, तनु और कोमल, ये तो आप देख सकते हो वुमेन प्लेयर्स हैं। और दो हमारे पास मेन प्लेयर हैं, अमन गुलिया और एक हैं सागर जगलान। तो इनको दोस्तों हमारे पास मिले हैं गोल्ड मेडल। कोई सिल्वर याद नहीं रखना, कुछ नहीं याद रखना। इवन रिसेंटली इंडिया ने चौदह मेडल भी जीते थे, किसके अंदर? एक हुई थी Asian wrestling championship, Asian wrestling championship, ये कहां पे हुई थी? कजाकिस्तान के अंदर। याद रखना है कहां पे हुई थी? कजाकिस्तान के अंदर। तो इसमें चौदह मेडल जीते थे जिसमें पांच गोल्ड थे, तीन सिल्वर थे और छह ब्रॉन्ज थे। ये भी आप याद रख सकते हो। और इसमें जगह ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि एशियन जो रेसलिंग चैंपियनशिप थी वो कहां पे हुई थी? कजाकिस्तान के अंदर। और वर्ल्ड कैडेट रेसलिंग चैंपियनशिप कहां पे हुई थी? हंगरी के अंदर, बुदापेस्ट के अंदर ये हुई थी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। What was the name of the mission which was successfully executed and we celebrated Kargil Vijay Diwas? मतलब उस दिन की खासियत बतानी है जिस दिन हम कारगिल विजय दिवस को मनाते हैं। और मेरे ख्याल से सारे बच्चों को पता होगा कि कारगिल विजय दिवस जो है वो हम कब मनाते हैं? छब्बीस जुलाई को कारगिल विजय दिवस जो है वो मनाया जाता है। इस बार कौन सा था ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन ये मिशन का नाम कौन सा है दोस्तों? ऑपरेशन विजय। तो याद रखना है, आंसर क्या होगा? ऑपरेशन विजय। तो बाईसवीं एनिवर्सरी है दोस्तों, छब्बीस जुलाई को यह मनाया जाता है दो हज़ार इक्कीस में। और आपको पता होना चाहिए कि ये क्यों मनाया जाता है, क्योंकि कारगिल वॉर के अंदर हम जीते थे। छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को विक्ट्री हुई थी इंडिया की पाकिस्तान के ऊपर, जो वॉर हम कारगिल वॉर के लिए लड़े थे। तो बाईसवीं एनिवर्सरी है, ये भी आपने याद रखना है, ट्वेंटी सेकेंड नंबर की एनिवर्सरी है। और ये जो दिन है वो बेसिकली याद करता है उन आ, आप कह सकते हो बहादुर जवानों को जिन्होंने सेक्रीफाइस दिया वहां पे और हमें जो है वो विजय इसके अंदर प्राप्त हुई। और छब्बीस जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को इंडियन आर्मी सक्सेसफुली इस ऑपरेशन को कंप्लीट करती है, जिसको साठ दिन तक माना जाता है कि लगातार साठ दिन तक या साठ दिन से ज्यादा ये ऑपरेशन जो है वो चला था। और उस टाइम पीरियड पे देश के प्राइम मिनिस्टर कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी जी। और अटल बिहारी वाजपेयी ने डिक्लेयर किया था कि ऑपरेशन विजय के सक्सेसफुल होने के कारण हम जो है वो छब्बीस जुलाई को क्या करेंगे, एज ए कारगिल विजय दिवस मनाएंगे। तो इसमें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस इंपॉर्टेंट हो जाती है। यूनियन मिनिस्टर कौन है हमारे पास? राजनाथ सिंह जी हैं। राजनाथ सिंह की कॉन्स्टिट्यूएंसी कौन सी है? लखनऊ है। और मिनिस्टर ऑफ स्टेट कौन है? अजय भट्ट हैं। कौन है? अजय भट्ट। अजय भट्ट जो है उनकी कॉन्स्टिट्यूएंसी नैनीताल से आ जाती है, नैनीताल उत्तराखंड के अंदर।
अगले क्वेश्चन के ऊपर आएंगे। Who is the president elect of the seventy sixth United Nation General Assembly session recently visited India? आपने उस प्रेसिडेंट का नाम बताना है जो इलेक्ट हो चुके हैं seventy sixth United Nation General Assembly session के लिए, जो अभी इंडिया में आके गए हैं। और मैं आपको एक और खास बात बताना चाहूंगा कि ये जो इलेक्टेड प्रेसिडेंट हैं seventy sixth United Nation General Assembly के, ये पहली कंट्री है उनकी जिसमें उन्होंने विजिट किया है। याद रखना है, after declaring as a president, मतलब प्रेसिडेंट इलेक्ट होने के बाद। अभी तो सेवेंटी सिक्स सेशन स्टार्ट नहीं हुआ, अगस्त में स्टार्ट होगा, मतलब सेवेंटी सिक्स प्रेसिडेंट जिसमें ये रहेंगे वो सेशन अभी अगस्त में स्टार्ट होगा। अभी तो पुराने ही चल रहे हैं। पुराने का नाम क्या है, सेवेंटी फिफ्थ सेशन के जो प्रेसिडेंट है वो हैं वोल्कन बॉस्कीर। तो अभी आ, मतलब सेवेंटी सिक्स की बात हो रही है तो एग्जामिनर एग्जैक्ट आपको पूछेगा तो आंसर क्या होगा, अब्दुल्ला शाहिद। तो याद रखना दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर क्या होगा, ए। तो United Nation General Assembly president elect Abdullah Shahid जो है वो इंडिया आए, तीन दिन उन्होंने विजिट किया, प्राइम मिनिस्टर मोदी से मिले, एक्सटर्नल अफेयर जो मिनिस्टर थे एस जयशंकर जी, उनके कहने पे ये इंडिया आए, मतलब उन्होंने इन्वाइट किया था इनको इंडिया के अंदर कि आप आए। और इंडिया और मालदीव्स का रिलेशन अच्छा बनाना है, क्योंकि जो अब्दुल्ला शाहिद हैं वो मालदीव्स के आप कह सकते हो कि लाइक फॉरेन अफेयर मिनिस्टर्स हैं, मतलब फॉरेन अफेयर मिनिस्टर हैं मालदीव्स के। तो आप देख सकते हो Abdulla Shahid minister of foreign affairs Maldives, तो एस जयशंकर के कहने पे जो है वो इंडिया आए, मतलब उनकी दोस्ती है उनके साथ। तो शाहिद जो हैं उन्होंने एक विजन स्टेटमेंट जो है वो आ, मतलब तैयार किया, उन्होंने दी कि मैं अपनी प्रेसिडेंसी के दौरान जो मेरा मेन थीम होगा वो क्या होगा, presidency of hope, Covid pandemic and need for reformed multilateralism. मतलब मैं चाहता हूं कि किस तरह से जो है वो हम अलग अलग समुदाय के लोगों को इकट्ठा करके चलें और किस तरह से कोविड पैंडेमिक से हमने उबरना है, ये जो है वो हम यहाँ पे उनकी प्रेसिडेंसी के अंदर उम्मीद रख सकते हैं। उन्होंने पांच पॉइंट्स भी बताए जिसके इर्द गिर्द आप कह सकते हो कि पूरा का पूरा इनकी प्रेसिडेंसी का कार्यकाल जो है वो रहेगा। एक रहेगा कोविड नाइनटीन से रिकवरी क्या रहेगी, आप कह सकते हो सस्टेनेबिलिटी बनानी है, प्लैनेट की जो नीड्स हैं उसको पूरा करना है और राइट्स प्रोवाइड करने हैं सबको और रिफॉर्म करने हैं यूनाइटेड नेशन के अंदर। ये मतलब इनके कार्यकाल के अंदर देखने को हमें मिल सकता है। और इंडिया और मालदीव्स ने एक एग्रीमेंट भी साइन किया है कम्युनिटी प्रोजेक्ट्स के लिए, और आपको पता है इंडिया ऑलरेडी जो है वो बहुत से प्रोजेक्ट वहां पे बना रहा है। दो बिलियन यू एस डी जो है वो इंडिया ने प्रोवाइड किए हैं, लाइक वहां पे पोर्ट्स बना रहा है इंडिया, वहां पे रोड्स बना रहा है, ब्रिजेस बना रहा है, वाटर एंड सैनिटेशन का काम कर रहा है, मतलब सोशल और इकोनॉमिक लेवल पे इंडिया वहां पे ऑलरेडी काम कर रहा है। तो वैसे ही इंडिया और मालदीव्स का रिलेशन अच्छा है और ऊपर से अब्दुल्ला शाहिद जो है वो मिनिस्टर हैं फॉरेन अफेयर्स के मालदीव से, और उन्हीं को जो है वो प्रेसिडेंट इलेक्ट किया गया। और इंडिया ने भी भरोसा दिलाया कि आपके कार्यकाल के दौरान हम आपको पूरा सहयोग भी करेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास कंट्री इंपॉर्टेंट हो जाती है दोस्तों मालदीव्स। मालदीव्स के जो प्रेसिडेंट हैं वो हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली, आप देख सकते हो तीसरा ऑप्शन जो यहाँ पे लिखा हुआ है। कैपिटल जो है वो माले है, करेंसी जो है वो रुफिया है, रुफिया।
और दोस्तों यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली अभी सेवेंटी फिफ्थ सेशन चल रहा है, उसके प्रेसिडेंट कौन है? वोल्कन बॉस्कीर हैं। और हेडक्वार्टर कहाँ पे इसका? New York, United States of America. तो जितनी भी चीजें बताई हैं मेरे ख्याल से समझ आ गई होंगी। अगले क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। Greater Sohra water supply scheme और Sohra afforestation project inaugurated in which state. अगर आपको ये पता है कि सोहरा कहाँ पे है तो आप आंसर बता सकते हो, लेकिन मुझे पता है कि आपको बहुत से बच्चों को इवन नहीं पता होगा कि सोहरा एक्चुअल में कहाँ पे जगह है। तो सोहरा एक दोस्तों ईस्टर्न खासी हिल्स के अंदर जगह है। मतलब मैं आपको बताना चाहूंगा गारो, खासी एंड जयंतिया, ये थ्री माउंटेन रेंजेस आपको कहाँ पे मिलेंगी? मेघालय के अंदर। तो आंसर क्या होगा हमारे पास? सी होगा। तो सोहरा वाटर सप्लाई स्कीम और सोहरा अफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट, ये जो अमित शाह जी हैं, देख सकते हो आप हंसते हुए अमित शाह जी, और इन्होंने जो है वो सोहरा वाटर सप्लाई प्रोजेक्ट को मेघालय के अंदर जो है वो लॉन्च किया है। और ये प्रोजेक्ट क्या करेगा, वहां पे अलग अलग जगह पे जो है वो पानी की सप्लाई करेगा, जो कि आप कह सकते हो जल जीवन मिशन के तहत आ जाएगा। और जल जीवन मिशन के तहत हमने दो हज़ार चौबीस तक हर हाउस होल्ड में जो है वो पीने योग्य पानी क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों में पहुंचा देना है। और पूरा का पूरा एरिया चेरापूंजी का, जो कि वन ऑफ the area जिसमें सबसे ज्यादा बारिश होती है, वो भी असम राइफल्स की तरफ से अडॉप्ट कर लिया गया है ताकि उसमें प्लांटेशन हो सके। ये अफॉरेस्टेशन का जो है वो भी मिशन जो है वो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा, मतलब हमने फॉरेस्ट एरिया को इंक्रीज करना है। और गवर्नमेंट वैसे भी पूरा का पूरा लाइक नॉर्थ ईस्टर्न एरिया की डेवलपमेंट के लिए ये जरूरी है कि हम बाकी इंडिया के साथ उसको कनेक्ट करें। तो नॉर्थ ईस्टर्न की जो भी कैपिटल्स हैं तो उनको बाकी स्टेट्स के साथ कनेक्ट किया जाएगा रेल, रोड और एयरवेज के साथ। दो हज़ार तेईस चौबीस तक का ये टारगेट जो है वो रखा गया है। तो दोस्तों ये याद रखना आपने जितनी भी चीजें मैंने बताई हैं, और मेघालय के बारे में जरूर याद रखेंगे। चीफ मिनिस्टर कौन है यहाँ पे? कोनार्ड संगमा जी, कोनार्ड संगमा। और यहाँ पे गवर्नर कौन है? गवर्नर है सत्यपाल मलिक जी, सत्यपाल मलिक। और यहाँ पे दो नेशनल पार्क आपको मिलेंगे, नौकरेक जो कि बहुत ही फेमस है, एक बायोस्फीयर रिजर्व भी है, और एक आपको मिलेगा Balphakram national park, Balphakram national park. तो अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। First world drowning prevention day observed on which day? तो डूबने से लोगों को बचाया जा सके तो उसके लिए पहला दिन जो है वो मनाया गया, क्योंकि मैंने कल ही आपको बताया था कि एक रिपोर्ट जो है वो ड्रॉनिंग के ऊपर दी गई है और डब्ल्यू एच ओ की तरफ से वो रिपोर्ट दी गई थी कि कितने लोग जो हैं वो डूबने के कारण उनकी डेथ हो जाती है, खास करके एशिया पैसिफिक एरिया के अंदर। और ये दिन जो है वो दोस्तों कौन से दिन सेलिब्रेट किया गया है, सेलिब्रेट नहीं कह सकते, ऑब्जर्व कह सकते हो आप इसको, पच्चीस जुलाई के दिन जो है वो इसको ऑब्जर्व किया गया। और ये पहली बार हुआ है, मतलब दो हज़ार इक्कीस में पहला था, इसलिए क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट में हम शामिल कर रहे हैं। तो आप देख सकते हो world drowning prevention day July पच्चीस को मनाया गया दो हज़ार इक्कीस को। और आप देख सकते हो इस दिन का मेन मकसद क्या है कि जो डूबने के कारण डेथ्स हो रही हैं, चाहे वो पूरी फैमिलीज उसमें डूब रही है, पूरी कम्युनिटी उसमें खत्म हो रही है, तो उसको किसी ना किसी तरह से बचाया जा सके। उनको सुझाव भी दिया गया है इसमें कि स्विमिंग सबको सिखाई जाए, खास करके बच्चों को सिखाई जाए, ताकि उनको डूबने से बचाया जा सके। और भी इन्होंने बहुत से सुजेशन जो है वो दिए गए हैं। लेकिन याद रखना है पच्चीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस को पहली बार इसको मनाया गया और इसका थीम क्या है, anyone can drown no one should. मतलब कोई भी डूब सकता है लेकिन कोई भी डूब नहीं सकता, मतलब कोई भी डूब सकता है लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए कि डूबने से किसी की डेथ हो जाए। तो ये एक्सीडेंटल डेथ्स हैं, इसको हम रोक सकते हैं, तो उनको हम रोकना चाहिए हमें। और डब्ल्यू एच ओ यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसका गठन नाइनटीन फोर्टी टू में हुआ था। हेडक्वार्टर आपको कहाँ पे मिलेगा? जिनेवा के अंदर। और डायरेक्टर जनरल कौन है? डॉक्टर टेड्रोस। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Indian Navy Chief Admiral Karambir Singh visited Russia to participate three twenty fifth Navy Day celebration. तो नेवी डे सेलिब्रेशन के लिए रशिया पहुंच चुके हैं। नेवी के हेड जो हैं हमारे, जो कि करमबीर सिंह जी हैं, वो रशियन नेवी डे को सेलिब्रेट करेंगे वहां पे। और मैं पहले ही इस न्यूज़ को बहुत बार कवर कर चुका हूं कि I N S तबर जो है वो इंडिया से चला हुआ था, जिसने फ्रांस के साथ, यूनाइटेड किंगडम के साथ जाते हुए इटली के साथ एक्सरसाइजेज कंडक्ट की। अब वो रशिया की सेलिब्रेशन के अंदर पहुंच चुका है और दोनों नेवीज जो हैं वो आपस में नेवल एक्सरसाइज कंडक्ट करेंगी, जो कि आप कह सकते हो कि एक पार्ट होगा इंदिरा एक्सरसाइज का। इंदिरा मतलब इंडिया और रशिया की एक ज्वाइंट एक्सरसाइज, उसका एक पार्ट होगा। और इस एक्सरसाइज का मेन मकसद यही है कि मैरीटाइम सिक्योरिटी को बढ़ाया जा सके और दोनों कंट्रीज में आपस में कोऑर्डिनेशन इंक्रीज हो सके। और रशिया ने अपना एक न्यू फाइटर जेट भी जो है वो दिखाया है वहां पे, जिसका नाम क्या है? चेकमेट। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, नोट कर लें कि चेकमेट जो है वो कहाँ का है? चेकमेट है रशिया का। और चेकमेट जो है वो फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट है, जिसमें बहुत अच्छी क्वालिटीज और एडवांस करेक्टरिस्टिक्स जो है वो इस फाइटर जेट के हैं। और इंडिया को रिसेंटली इनवाइट भी किया गया है ट्रॉयका प्लस मीट के अंदर, जो कि कहां पे होनी है? अफगानिस्तान में। आपको बता दूं ट्रॉयका प्लस मीट जो है वो तीन कंट्रीज की मीटिंग है, जिसमें रशिया होगा, जिसमें यूनाइटेड स्टेट्स होगा, जिसमें चाइना होगा। लेकिन वो होनी कहां पे है? पाकिस्तान के, अफगानिस्तान के अंदर होती है, पाकिस्तान के अंदर नहीं, अफगानिस्तान के अंदर होगी। और ये कहां पे होनी है अगर आप देखोगे, ये मीटिंग भी आपको कहां पे होने को मिलेगी? रशिया के अंदर होने को मिलेगी। तो याद रखना है, इशू है अफगानिस्तान का, मिलेंगी तीन कंट्रीज रशिया, यू एस और चाइना, मिलेंगी कहां पे? रशिया के अंदर। और इंडिया को इसके अंदर इनवाइट किया गया, लेकिन इंडिया एक ही कंट्री नहीं है जिसको इनवाइट किया गया, इसके अंदर ईरान को भी इनवाइट किया गया है। तो इंडिया, ईरान, रशिया, यू एस और चाइना, ये पांच कंट्री मिलके अफगानिस्तान का सोल्यूशन जो है वो वहां पे निकाल सकती हैं। तो ये मतलब आपने दो तीन चीजें जो है वो यहाँ पे याद रखनी है। तो आ, कौन सी शिप ने जो है वो पार्टिसिपेट किया था वो जरूर यहाँ पे याद रखना है, I N S तबर जो है वो यहाँ से गया था। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के ऊपर बढ़ते हैं। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करना है और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। और पहला क्वेश्चन है इसके अंदर, which organisation has sanction two fifty million dollar to H D F C limited to boost green housing finance in India. ताकि हम कंस्ट्रक्शन के अंदर भी या फिर हाउसिंग प्रोजेक्ट्स के अंदर भी कार्बन एमिशन को कम से कम कर सकें और अफोर्डेबल हाउस प्रोवाइड कर सकें। इसके लिए एक ऑर्गेनाइजेशन ने दो सौ पचास मिलियन डॉलर जो हैं वो प्रोवाइड किए और वो ऑर्गेनाइजेशन है I F C. I F C का मतलब है इंटरनेशनल फाइनेंस कॉर्पोरेशन। पांच ऑर्गेनाइजेशन जो वर्ल्ड बैंक की हैं उसमें से एक ऑर्गेनाइजेशन कौन सी है? International finance corporation. उसने ये फंड प्रोवाइड किया है किसको? H D F C limited को। तो इससे क्या होगा?
कि ग्रीन अफोर्डेबल हाउसिंग जो है वो लोगों को प्रोवाइड की जा सकती है, जिनकी इनकम जो है वो क्या है, लो है, उनको ये प्रोवाइड किया जा सकता है। और वैसे भी ये हमारा लक्ष्य है कि दो हज़ार तीस तक जो है, मतलब जो हमने पेरिस एग्रीमेंट साइन किया हुआ है, हम उसके अंदर जो है वो कार्बन एमिशन को कम कर देंगे, बहुत ज्यादा कम कर देंगे। लाइक दो हज़ार पाँच से भी हम ऑलमोस्ट वन थर्ड जो है वो कम कर देंगे, ये पेरिस एग्रीमेंट के अंदर हमने कहा हुआ है। और एक मकसद हमारा चल ही रहा है हाउसिंग फॉर ऑल, सबको घर प्रोवाइड करना है, तो उसके लिए भी ये जरूरी है। तो सिर्फ इतना याद रखना है कि कौन सी ऑर्गेनाइजेशन ने H D F C limited को पैसा दिया ताकि हाउसिंग जो फाइनेंस है वो ईजी हो जाए। और आपने यहाँ पे I F C के बारे में याद रखना है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे मिलेगा, वॉशिंगटन डी सी, क्योंकि वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, वॉशिंगटन डी सी। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं। Which state signed a M O U with Sapio Analytics to provide a complimentary license of an automation software to M S M Es of the state? तो देखो, एक सॉफ्टवेयर है जो कि micro small and medium industries के लिए आप कह सकते हो एक तरह का वो सॉफ्टवेयर काम क्या करेगा, वो सॉफ्टवेयर अकाउंटिंग का काम करेगा या बिजनेस मैनेजमेंट का काम करेगा, तो एमएसएमईज के लिए बहुत ही अच्छा होगा। लेकिन जो स्टेट गवर्नमेंट है ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो प्रोवाइड कर रही है अपने यहाँ पे micro small and medium industries को। और ये स्टेट कौन सी है, उत्तर प्रदेश। भाई दो हज़ार बाईस में इलेक्शन है तो ये तो करना पड़ेगा आपको। और एमएसएमईज को ये सॉफ्टवेयर फ्री ऑफ कॉस्ट दिया रहा है, जिसकी कॉस्ट आप कह सकते हो कि जितनी भी एमएसएमईज को दिए दिया जाएगा टोटल कॉस्ट बहत्तर करोड़ रुपीस की हो जाएगी, जिसको स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करेगी सेपियो एनालिटिक्स को, लेकिन एमएसएमईज को ये फ्री ऑफ कॉस्ट जाएगा। तो आप देख सकते हो Sapio Analytics government of Uttar Pradesh joins hand to revive M S M Es, ताकि ये उनको बेहतर से बेहतर सॉफ्टवेयर मिल सके। तो इस सॉफ्टवेयर का नाम क्या है, एसी क्लाउड, या आप कह सकते हो अकाउंट क्लाउड। तो किसी भी तरह से आप इसको यूज कर सकते हो, एसी क्लाउड कह सकते हो, एसीसी मतलब अकाउंट लाउड कह सकते हो, मतलब किसी भी तरह से इसको बोल सकते हो। और ये यूपी की एमएसएमईज को प्रोवाइड किया जाएगा। बहत्तर करोड़ रुपीस का जो खर्चा होगा वो स्टेट की तरफ से दिया जाएगा, लेकिन ये एमएसएमईज को फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जाएगा। बीस हजार एमएसएमईज को यूपी की ये दिया जाएगा, एक साल की वैलिडिटी के साथ दिया जाएगा। एक तरह का ये अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है, बिजनेस मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर है, जो कि मोबाइल और वेब से ऑपरेट किया जा सकता है। और ये अलग अलग लैंग्वेज में भी हैं, हिंदी में भी हैं, तो इसका मतलब इसको अच्छे से यूज किया जा सकता है। इसमें वो अपनी सेल्स को ट्रैक कर सकते हैं, अपने गुड्स एंड सर्विस टैक्स को यहाँ पे ट्रैक कर सकते हैं, और भी बेहतरीन सुविधाएं जो है वो इस सॉफ्टवेयर थ्रू मिल जाएंगी। और उत्तर प्रदेश के बारे में याद रखना है, योगी आदित्यनाथ जी जो है वो यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। दो हज़ार बाईस में उनको प्रोजेक्ट किया गया as a chief minister. So let's see दो हज़ार बाईस में क्या होगा। लेकिन गवर्नर जो है वो यहाँ पे आनंदीबेन पटेल हैं। दुधवा नेशनल पार्क आपको यहाँ पे मिल जाएगा। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं जो कि वन लाइनर इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जिसमें पहला हम देखते हैं यहाँ पे, पहला है हमारे पास वर्ल्ड आईवीएफ डे दो हज़ार इक्कीस पच्चीस जुलाई को जो है वो यहाँ पे मनाया गया। आईवीएफ का मतलब है इन विट्रो फर्टिलाइजेशन, मतलब आ, जो लाइक पेरेंट्स नहीं बन सकते तो आर्टिफिशियल टेक्नोलॉजी के थ्रू हम क्या करते हैं, जनरली हम एक टेक्नोलॉजी यूज करते हैं जिसको कहते हैं असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, जिसको ए आर टी टेक्नोलॉजी कहा जाता है। तो उस टेक्नोलॉजी के थ्रू हम जो है वो ओवरी से एग जो है वो बाहर निकाल लेते हैं, उसके अंदर जो है वो स्पर्म डाला जाता है, फिर उसको एग को दोबारा से जो है वो वुमेन बॉडी के अंदर डाला जाता है, तो उसके थ्रू बच्चे को पैदा किया जाता है। और आपको पता होना चाहिए कि पूरे वर्ल्ड का सबसे पहला बच्चा जो आई वी एफ टेक्नोलॉजी के थ्रू पैदा हुआ था वो पच्चीस जुलाई को पैदा हुआ था। और वो कहाँ पे पैदा हुआ था? इंग्लैंड के अंदर। और उसका नाम क्या था? उसका नाम था लुइस जॉय ब्राउन। तो याद रखना है लुइस जॉय ब्राउन, पहला बच्चा जो आई वी एफ टेक्नोलॉजी के थ्रू पैदा हुआ था। और कौन से ईयर की बात करें, ये कोई नई बात नहीं है दोस्तों, नाइनटीन सेवेंटी एट की बात कर रहे हैं, पच्चीस जुलाई नाइनटीन सेवेंटी एट। क्या आपको पता है कि सबसे पहला बच्चा जो इंडिया के अंदर आई वी एफ टेक्नोलॉजी के थ्रू पैदा किया गया था उसका नाम क्या है? उसका नाम है कनुप्रिया। याद रखना है कनुप्रिया अग्रवाल। और ये बात है नाइनटीन सेवेंटी एट की तीन अक्टूबर की। तो कनुप्रिया अग्रवाल पहली ऐसी या पहला ऐसा बच्चा जो आई वी एफ टेक्नोलॉजी के थ्रू पैदा किया गया था। ये वर्ल्ड का दूसरा होगा क्योंकि पहला मैं बता चुका हूं लुइस जॉय ब्राउन है जो कि इंग्लैंड में थे, मैनचेस्टर के अंदर, और कनुप्रिया अग्रवाल दूसरी होंगी वर्ल्ड की और इंडिया की पहली हैं। तो इस चीज को आपने याद रखना है और ये दिन पच्चीस जुलाई को मनाया जाता है। Next, international day for the conservation of the mangrove ecosystem छब्बीस जुलाई को मनाया जाता है। आप सोच रहे होंगे कि सर इतने दिन कैसे याद करें, ये ऐसे नहीं याद होंगे कि आप एक जगह पे लिख लोगे उसके बाद उसके सामने नाम लिख लोगे, हाथ रख लोगे, याद कर लोगे, ऐसे नहीं होगा। इसको इंप्लीमेंट करना आपने, मतलब आपने सोचते रहना है कि लाइक कभी बैठे हो तो आज कौन सा दिन हो सकता है, इस दिन ये दिन मनाया जाता है, तो चलो आज जुलाई के रिवाइज करते हैं। तो ऐसे बार बार करने से ही आपको याद हो जाएंगे। तो मैनग्रोव है तो छब्बीस जुलाई को आप इस तरह से याद कर सकते हो कि छब्बीस जुलाई को हमने एक मैनग्रोव एरिया का दौरा करके आना है या मैनग्रोव पौधे के बारे में जानकारी लेनी है, तो इस तरह से आप इसको रिकॉल कर सकते हो। इसको वर्ल्ड मैनग्रोव डे भी कहा जाता है और साथ ही साथ ये मैनग्रोव के कंजर्वेशन, उसकी मैनेजमेंट के बारे में बताता है, क्योंकि मैनग्रोव ओनली ऐसे पेड़ हैं जो खारे पानी में होते हैं, मतलब सॉल्ट वाटर में हो जाते हैं, तो इसलिए आपको इंडिया के कोस्टल एरियाज में मिलेंगे, लाइक सुंदरवन, अंडमान निकोबार, इन एरियाज में आपको मिलेंगे। इसके बहुत से फायदे हैं, लाइक ये आपको सुनामी से बचाता है क्योंकि इसकी जड़ें मजबूत होती हैं, तूफान आता है उससे बचाता है आपको, तो बहुत से फायदे जो है वो आपको यहाँ पे मिलेंगे। नेक्स्ट, अमिताभ कांत जो कि आप कह सकते हो सी ई ओ हैं नीति आयोग के, उन्होंने एक बुक को रिलीज किया है जिसका नाम क्या है, शिफ्टिंग ऑर्बिट्स। तो इसमें एग्जामिनर से क्वेश्चन पूछने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि शिफ्टिंग ऑर्बिट जो है बुक वो चार लोगों ने लिखी है, तो ऐसा सच आपको नाम नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ यही पूछा जा सकता है कि किसने रिलीज किया, अमिताभ कांत ने रिलीज किया है। इस बुक के अंदर स्टार्टअप्स के बारे में बताया गया है कि कैसे स्टार्टअप्स आगे बढ़े, किस तरह से स्टार्टअप्स का युग आगे बढ़ा और फिर किस तरह से जितने भी स्टार्टअप्स खुले उसमें से बावन स्टार्टअप, फिफ्टी टू स्टार्टअप्स जो हैं वो यूनिकॉर्न्स बन गए। और मेरे ख्याल से बहुत से बच्चों को नहीं पता होगा कि यूनिकॉर्न का मतलब होता है कि वो प्राइवेट स्टार्टअप जिनकी वैल्यूएशन एक बिलियन डॉलर से ज्यादा हो चुकी है, एक बिलियन डॉलर से ज्यादा हो चुकी है। नेक्स्ट, मिथाली राज जो है वो दोबारा से नंबर वन रैंकिंग पे आ चुकी है आई सी सी वुमेन ओ डी आई रैंकिंग के अंदर, याद रख सकते हो आप। और ये एक बार नहीं हुआ, ये ऐसा जो है वो बहुत बार हो चुका है। मतलब आप कह सकते हो कि नाइन्थ टाइम ऐसा हुआ है कि मिथाली राज जो है वो नंबर वन स्पॉट पे है वुमेन रैंकिंग के अंदर, तो ये भी आपने याद रखना है। और स्मृति मंधाना आ, उनको तीसरे रैंक पे जो है वो रखा गया है। नेक्स्ट बी एस येदियुरप्पा जी जो कि कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर थे, उन्होंने रिजाइन कर दिया है, तो बी जे पी का इंटरनल मैटर हो सकता है। तो जो अभी अभी गवर्नर बने हैं थावरचंद गहलोत जी, उनके सामने एक चुनौती आ गई यहाँ पे सबसे पहले, अभी अभी तो बने हैं, और उनको चीफ मिनिस्टर ने अपना रेजिग्नेशन दिया और उन्होंने अपनी power under one sixty four article उन्होंने अपनी पावर को यूज किया और रेजिग्नेशन को एक्सेप्ट जो है वो कर लिया है। और येदियुरप्पा जी के बारे में एक दो पॉइंट्स आपने याद रखने हैं कि चार बार जो है वो चीफ मिनिस्टर बन चुके हैं कर्नाटका के, ऐसा कोई भी चीफ मिनिस्टर नहीं है कर्नाटका का जो चार बार बन चुका हो, तो ये ओनली वन है। और पहली बार ये बने थे दो हज़ार सात में और ये नाइनटीन सी एम थे जिनका टाइम पीरियड अभी चल रहा था, दो हज़ार उन्नीस में ये बने थे, दूसरा साल चल रहा था उनका। एग्जैक्टली छब्बीस जुलाई को जो है वो उनके दो साल पूरे हुए थे और उसी टाइम पीरियड में इन्होंने छब्बीस जुलाई को ही रिजाइन कर दिया। नेक्स्ट आते हैं national web portal for sharing research and development I STEM entered into phase two. तो आई स्टेम जो है वो दो हज़ार बीस में जनवरी में लॉन्च किया गया था प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी की तरफ से, ताकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट का जो इकोसिस्टम है उसको और भी इंप्रूव किया जा सके और इंडिया में रिसर्च एंड डेवलपमेंट फैसिलिटीज बढ़ाई जा सकें। और इसका अब दूसरा फेज स्टार्ट हो चुका है जिसका टाइम पीरियड पांच साल का होगा, दो हज़ार छब्बीस तक का टाइम पीरियड होगा। आई स्टेम का मतलब क्या है? Indian science technology and engineering facility map. याद रखना, दोबारा से बोल रहा हूं, Indian science technology and engineering facilities map. तो इस एक पोर्टल है I STEM dot G O V dot in, इसमें आपको सारी जो है वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट की सुविधाएं, फैसिलिटीज जो है वो मिल जाएंगी। इसका सेकंड फेज पांच साल का है, दो हज़ार छब्बीस तक। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं जो कि क्वेश्चन ऑफ the day है, पच्चीस और छब्बीस जुलाई दो हज़ार इक्कीस का। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल था, which of the following name used to refer to the R B I. तो आर बी आई आपको पता है सारे बैंक्स को पैसा देता है, ठीक है, सारे बैंक्स को पैसों की सप्लाई करता है, तो इसलिए इसको कहा जाता है मिंट स्ट्रीट। मिंट का मतलब जहां पे पैसे छपते हों तो उसको क्या कहा जाता है? मिंट। तो इसका मतलब क्या हो गया, ये पैसे छापने के लिए जो है वो एक तरह का बैंक्स के लिए जो है वो एक मशीन है जिसके लिए इसको नाम दिया गया मिंट स्ट्रीट। तो याद रखना है, मिंट स्ट्रीट भी कहा जाता है या फिर इसको बैंकर्स बैंक भी कहा जाता है, वो तो मेरे ख्याल से बच्चे बच्चे को पता है बैंकर्स बैंक, लेकिन मिंट स्ट्रीट जो है वो याद रखोगे। अगले क्वेश्चन के ऊपर आते हैं जो कि क्वेश्चन ऑफ the day. क्या कहता है कि अगर C R R cash reserve ratio को बढ़ा दें तो क्या इफेक्ट होगा। तो ध्यान से आंसर को पढ़ना है। कैश रिजर्व रेशियो बढ़ाएंगे तो देखो कि बैंक के पास पैसा कम होगा या ज्यादा होगा, बैंक के पास कम होगा या ज्यादा होगा, उसके अकॉर्डिंग मार्केट में पैसा ज्यादा आएगा या कम आएगा, तो उसके अकॉर्डिंग आप चेक करो कि मार्केट में क्या चीजें आएंगी या बढ़ेंगी। तो उसके अकॉर्डिंग आपने मुझे ध्यान से आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। मैं वेट कर रहा हूं आपके आंसर का। वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। बेल बटन को प्रेस कर दें, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें ताकि नोटिफिकेशन ऑन टाइम मिल सके। AffairsCloud का प्रॉमिस है कि आपके कॉन्फिडेंस को जरूर बूस्ट करेगा। हमेशा स्माइल करते रहें, स्माइल करोगे तो इसका मतलब आप हर एग्जाम को क्लियर कर सकते हो, हर मुश्किल का सामना कर सकते हो। Thank you guys, take care and bye bye.